हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मक्का के पकोड़े, काॅर्न के पकौड़े। और ये मेरे पास एक भुट्टा रखा तो मैंने सोचा क्या बनाऊं इसका। और ये बहुत ही बनके टेस्टी होते हैं, टेस्टी तैयार होते हैं और खाने में आप बहुत ही लाजवाब लगते हैं और कुछ भी बाहर से नहीं लाना है। और आजकल भुट्टे का सीजन भी है, बारिश में बहुत अच्छे लगते हैं भुट्टा। ये मेरे पास एक भुट्टा था, बिल्कुल ही पक गया था। ये मैंने सोचा अब क्या करूँ इसका, तो सोचा पकौड़े बनाते हैं। चलो इसे मैंने भुट्टे को आधा आधा तोड़ के मैं इसे, आप इसे चाहें तो कुकर में तीन सीटी लगा के नमक डाल के उबाल सकते हैं। और वैसे मैंने इसे भिगोने में ही डाला है, मतलब एक पैन में ही लिया है और बीस मिनट के लिए इसे उबाला है। बीस मिनट के लिए उबालूंगी इसे। और देखिए फ्रेंड्स, वो बल के तैयार हो गया है ये। अब हम निकाल लेंगे इसे, डिश आउट कर लेंगे इसमें से। ये बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है, मेरे भी बेटे को बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। रोज आलू प्याज इन सब के पकोड़े खाने से बोर हो गए हैं, तो इसका, इसकी जरूर पकौड़ियाँ बनाइए, छोटी छोटी बनाइए, पकौड़ों टाइप में बनाइए, छोटी छोटी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम इनके दानों को निकाल लेंगे चक्कू की मदद से और ये निकल जाएंगे। ज़्यादा पक गया था तो मतलब इतना देर उबालने के बाद भी थोड़ा थोड़ा सा है अभी इसमें। आप ज़्यादा पका भुट्टा हो तो उसे कुकर में ही उबालिए, वो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब हम इसे भुट्टे को बिल्कुल सारा निकाल लेंगे, इसे नंगा कर देंगे फटाफट से चक्कू की मदद से। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, पहली बार आए और अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ऐसी ही बिल्कुल आसान आसान रेसिपी लेकर मैं आती हूँ जो टेस्ट में बेस्ट होती हैं। अब इसके लिए हम लेंगे दो चम्मच बेसन, डेढ़ बड़े चम्मच के करीब, एक और आधा चम्मच के करीब हम इसमें लेंगे कॉर्नफ्लोर आटा लिया है मैंने इसमें। आप चाहें तो इसमें चावल का आटा डाल सकते हैं, ये थोड़ा कुरकुरा और बाइंडिंग में आसानी रहती है इससे, कॉर्नफ्लोर से ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है, ये किसी भी दुकान पे मिल जाता है। और अब इसमें डालेंगे हम कॉर्न, ये मक्का के दाने जो हमने निकाले, मक्की के दाने, मक्का के दाने, मक्की के दाने, सबके यहाँ अलग अलग तरीका है बोलने का। और अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ थोड़ा सा धनिया और मैंने अजवाइन की पत्तियाँ ही डाली हैं। और इसमें अब हम डालेंगे एक कटी शिमला मिर्च, थोड़ी सी इसमें हरी मिर्च भी डालेंगे, इससे और ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। और बच्चे खाएं तो थोड़ा कम कर सकते हैं। एक कटी इसमें प्याज डालेंगे। नमक इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, स्वाद के अनुसार अपने, आप कम खाते कम डालिए, ज़्यादा खाते ज़्यादा डालिए। थोड़ी सी इसमें आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। बच्चे खा रहे हैं और मिर्च कम खाते तो हरी मिर्च मत डालिएगा। आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला हो या अमचूर मसा अमचूर हो वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें अजवाइन डालेंगे, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अजवाइन से। तो ये किसी भी चीज़ में डलती है अजवाइन तो टेस्टी बढ़ जाता है और ये नुकसान भी नहीं करे। जैसे मक्का बहुत लोगों को बाय कर जाती है, बहुत लोगों को गैस बनाती है, तो उनके लिए भी ये वो भी खा सकते हैं अब मक्का के पकौड़े। ये अजवाइन दिक्कत नहीं होने देगी। अब इसे हल्का हल्का सा हम हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे सारे, बिना पानी डाले मिक्स करना है पहले इसको अच्छे से। वीडियो बिना स्किप किए देखा कीजिए फ्रेंड्स, चाहे आप किसी की भी देख रहे हैं, उससे ये होता है कि पूरी वीडियो देखने से आप बिल्कुल सेम वैसी रेसिपी बनाते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए।
आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और बहुत अच्छा लगता है, सपोर्ट मिलता है और मन करता है कुछ अच्छा अच्छा सा करने का। देखिए फ्रेंड्स, अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे घोल लेंगे। घोल लेंगे मतलब इसे तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा डो की फॉर्म में तैयार करना है, इसे बिल्कुल भी ज़्यादा पतला नहीं करना है। आप इसे टिक्की की शेप में बनाना चाहते हैं टिक्की की शेप में बनाइए, गोले गोले से बनाना चाहते हैं गोले गोले जल्दी बन जाते हैं क्योंकि गर्मी का सीजन है, बहुत दिक्कत होती है किचन में लेडीज़ों को। फटाफट से हम इसके गोले तैयार कर लेंगे, सारे गोले एक बार में ही तैयार कर लेंगे और फिर एक बार में इन्हें फ्राई भी कर लेंगे। फटाफट से तैयार करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही गोले बनाते रहिए फटाफट से, और आपको बनाते बनाते ही ना लगने लग जाएगी कि खा लूँ फटाफट से, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आपने एक बार इनका टेस्ट लिया ना, बनाया इस तरीके से भुट्टे के ये पकोड़े बनाए, तो फिर आप, मैं रियल में कह रही हूँ कि आलू प्याज की तो बिल्कुल भूल जाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, कुरकुराहट सी जो पकौड़ों में आती है वो बहुत टेस्टी लगती है। अब हाई फ्लेम पर तेल गरम करेंगे और एक एक करके इसमें हम ये गोले डाल देंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स इस रेसिपी को, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। रियल में बार बार तारीफ़ कर रही हूँ इसलिए क्योंकि मुझे भी बहुत टेस्टी लगे खाने में, घर में सभी को बहुत पसंद आए, बनाए मैंने तो। बचपन में तो हम खाते थे, लेकिन आजकल सब चीज़ भूल ही गए हैं, मतलब नई नई चीज़ें आ गई हैं तो इतना वो अपना बिल्कुल देसी स्टाइल भूल गए हैं। बिल्कुल देसी स्टाइल वाले पकोड़े हैं। गांव में जब बारिश का सीज़न हुआ करता था, भुट्टों का सीज़न होता है, तो ये बहुत खाए जाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इन्हें उलटते पलटते एक एक को हम पलट लेंगे। और ज़्यादा इन्हें आप डीप फ्राई करना चाहते हो तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, और हल्का रखना चाहते हैं तो हल्का भी रख सकते हैं। ये अंदर तक पक जाते हैं बहुत जल्दी। अब देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल रेडी तैयार हो गए हैं। कढ़ाई में से मैं इन्हें निकाल लूंगी, डिश आउट कर लूंगी फ्रेंड्स। अब ये बिल्कुल रेडी तैयार हो गए। ग्रीन चटनी के साथ, रेड सॉस के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, चाहे ऐसे भी खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। Thank You For Watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। और अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। Please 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 subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स, ऐसी टेस्टी सी एकदम बढ़िया वाली रेसिपी लेकर। रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है आपसे, बहुत टेस्टी लगती है, सब चीज़ों को फेल कर देगी।